इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई को इस्तेमाल करने से पहले एक बार डॉक्टर से ज़रूर सलाह लें। अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवा का उपयोग करते हैं और आपको कोई साइड इफेक्ट होता है तो उसमें हमारी कोई जिम्मेदारी नहीं होगी। Montemac A tablet अस्थमा और क्रोनिक ऑब्स्ट्रक्टिव पल्मोनरी डिसऑर्डर यानी कि सीओपीडी की रोकथाम और इलाज में मदद करता है। यह एलर्जी के लक्षणों जैसे कि बहती और भरी हुई नाक, छींकने, आंखों से पानी आना, कंजेशन या भरापन को दूर करने में भी मदद कर सकता है। यह वायु मार्ग की मांसपेशियों को आराम देने में मदद करता है, जिससे सांस लेने में आसानी होती है। Montemac A tablet भोजन के साथ या भोजन के बिना एक खुराक और अवधि में डॉक्टर द्वारा सलाह के अनुसार लिया जाता है। आपको दी जाने वाली खुराक आपकी स्थिति पर निर्भर करती है और आप दवा के प्रति कैसी प्रतिक्रिया करते हैं। आपको इस दवा को तब तक लेते रहना चाहिए जब तक आपका डॉक्टर सलाह देता है। यदि आप बहुत जल्दी इलाज बंद कर देते हैं तो आपके लक्षण वापस आ सकते हैं और आपकी स्थिति और खराब हो सकती है। अपनी स्वास्थ्य सेवा टीम को उन सभी अन्य दवाओं के बारे में बताएं जो आप ले रहे हैं, क्योंकि कुछ इस दवा से प्रभावित हो सकती हैं या प्रभावित हो सकती हैं। सबसे आम दुष्प्रभाव उल्टी, पेट खराब, नाराज़गी, पेट दर्द, दाने, खुजली, सांस लेने में कठिनाई, नाक में सूजन और फ्लू जैसे लक्षण हैं। इनमें से अधिकांश अस्थायी हैं और आमतौर पर समय के साथ हल हो जाती हैं। अपने चिकित्सक से सीधे संपर्क करें यदि आप इनमें से किसी भी दुष्प्रभाव के बारे में चिंतित हैं। यह दवा चक्कर आना और नींद का कारण भी बन सकती है, इसलिए जब तक आप यह नहीं जानते कि यह दवा आपको कैसे प्रभावित करती है, तब तक गाड़ी न चलाएं या ऐसा कुछ भी न करें जिसमें मानसिक ध्यान केंद्रित करने की आवश्यकता हो। इस दवा को लेते समय शराब पीने से बचें क्योंकि इससे आपकी नींद खराब हो सकती है। इसे लेने से पहले आपको अपने डॉक्टर को बताना चाहिए कि क्या आपको किडनी या लीवर की कोई बीमारी है, ताकि आपका डॉक्टर आपके लिए उपयुक्त खुराक लिख सके। यदि आप गर्भवती हैं, गर्भावस्था की योजना बना रही हैं या स्तनपान करा रही हैं, तो आपको अपने डॉक्टर को भी बताना चाहिए। वीडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें और साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल आइकॉन पर क्लिक करें और ऑल नोटिफिकेशन को क्लिक करें। धन्यवाद।